हेलो बच्चों, आज आप लोगों के सामने एक नया टाइप का इंटीग्रेशन मैं लेकर के आया हूँ, ठीक है। अगर आपको एग्जाम में इंटीग्रेशन का जो क्वेश्चन अगर इस फॉर्मेट में अगर दिखेगा आपको, तो उसके लिए मैं आप लोग के सामने वर्किंग रूल लेकर के आया हूँ कि लाइक ज़्यादा आपको सोचना नहीं है। अगर आपके एग्जाम में इस फॉर्मेट में अगर क्वेश्चन है तो क्या आपको दिमाग में एडजस्ट करके चलना है, ठीक है। तो सबसे पहला हमारा वर्किंग रूल है, if the integral has the power of sin x and odd positive integer, मतलब ये जो sin x यहाँ पे दिख रहा है इसका जो पावर जो m है अगर वो आपको ऑड नंबर पे दिखेगा तो आपको सिंपली पुट करना है cos x equals to t, ठीक है। ये पहला वर्किंग रूल है। अगर मान लीजिए आपके दिमाग में क्वेश्चन आएगा सर साइन के पावर में हमको इवन दिख गया, ठीक है, कॉस के पावर में अगर ऑड दिख गया तो, तो उसके लिए भी वर्किंग रूल है। If the integral has power of cos x and odd positive integer, तो हमको क्या पुट करना है, sin x equals to t, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम फिर दिमाग में आ रहा होगा कि सर दोनों हमारा ऑड दे दिया तो फिर क्या करेंगे। If the integral has the power of sin x and cos x both odd positive integer, तो आपके ऊपर चॉइस हो जाएगा, आप sin x को t मान सकते हैं या cos x को t मान सकते हैं। Got it? तो मेरा मानना है कि अगर sin x को t मानोगे तो वो माइनस वाला टर्म नहीं आएगा, अगर cos x को मानते हो तो कोई गड़बड़ नहीं है, बट माइनस वाला टर्म आ जाएगा जो आपको थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड करेगा, ठीक है। बाकी आपके आपका आपका चॉइस है, अगर आपको नेगेटिव से ज़्यादा प्यार है तो आप cos x ले सकते हो, कोई इशू नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब किस तरह का क्वेश्चन एग्जाम में दिख सकता है आपको, तो चलिए देखते हैं। इस स्क्रीन को थोड़ा छोटा कर लेता हूँ मैं ताकि ये पूरा आपको सॉल्यूशन दिखे, ठीक है। हालांकि चलिए ठीक है, अब एडजस्टेबल है ना। चलिए देखिए, तो सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा sine cube x into cos square x d x, ठीक है। तो यहाँ पे sine x and cos x का टर्म दिख रहा है, पहला तो ये आपको चेक करना, हाँ दिख रहा है, ठीक है। अब आपको पावर चेक कर देंगे किसके पावर इवन है या ऑड है। तो यहाँ पे साइन एक्स का जो पावर है वो ऑड है, तो यहाँ लिख दिया मैंने power of sine x is odd. तो पावर ऑफ साइन एक्स अगर ऑड है तो क्या टी बोला था लेने के लिए, कॉस एक्स को टी बोला था लेने के लिए, ले लिया मैंने। अब डिफ्रेंसिएशन करोगे तो कॉस एक्स का डिफ्रेंसिएशन क्या आएगा, माइनस साइन एक्स, और टी का क्या होता है d t by d x. हमें डी एक्स की वैल्यू यहाँ पुट करनी है, तो डी एक्स मैंने सब्जेक्ट बना लिया, बाकी d t upon minus sine x हो गया, ठीक है। अब हमने क्या करा, डी एक्स की जगह इसको पुट कर दिया, डी एक्स की जगह ये वाला टर्म को यहाँ पे पुट कर दिया, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे पुट किया हुआ है नीचे मैंने।
एक सेकेंड, पुट कर दिया मैंने, ठीक है। पुट कर देने के बाद अब देखिए ध्यान से, मैं यहाँ पे ना तुरंत सॉल्व कर सकता था, बट आप लोग स्टार्ट कर रहे हो तो इसलिए मैंने एकदम स्टेप बाय स्टेप पुट करा। मतलब पहले मैंने dx का वैल्यू पुट करा, ठीक है, फिर मैंने माइनस साइन को बाहर निकाला, ठीक है, फिर मैंने साइन एक्स से एक ये कैंसिल आउट हो गया तो स्क्वायर बच गया ये, तो sine square x minus cos square x d t हो गया, ठीक है। अब ध्यान से देखना, कॉस एक्स को तो मैं मैंने टी ले लिया है, ठीक है, तो अब साइन एक्स का क्या, साइन एक्स के जगह मैं क्या पुट करूंगा, तो याद रखिएगा एक फॉर्मूला होता है sine square x plus cos square x क्या होता है, इक्वल्स टू वन। तो मुझे साइन स्क्वायर एक्स की वैल्यू चाहिए, तो साइन स्क्वायर एक्स की वैल्यू चाहिए तो ठीक है one minus cos square x कर दिया, ठीक है। इसलिए किया क्योंकि मेरे पास हमको तो ये है अलाउ है कि हम कॉस एक्स को टी ले सकते हैं, तो अगर सारा टर्म मेरे कॉस कॉस पे दिखे तो हम टी ले सकते हैं। देखो यहाँ पे कॉस दिखेगा टी ले लो, तो कॉस स्क्वायर एक्स है तो टी स्क्वायर हो गया, यहाँ पे कॉस स्क्वायर एक्स है तो टी स्क्वायर हो गया, टी स्क्वायर डी टी हो गया। गॉट it, clear है? चलिए यहाँ तक तो कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए, स्टेप बाय स्टेप हम कर रहे हैं आपके लिए, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पे हमने क्या करा, टी स्क्वायर को इससे भी मल्टीप्लाई कर दिया और इससे भी मल्टीप्लाई कर दिया, तो देखिए मल्टीप्लाई करने के बाद t square minus t raise power four d t हो गया, ठीक है। अब इंटीग्रेट कर देंगे, टी स्क्वायर का इंटीग्रेशन क्या होता है, टी क्यूब बाई थ्री, वही लिखा हुआ है मैंने, और टी रेस पावर फोर का क्या होगा, तो टी फाइव अपॉन फाइव, ये भी लिख दिया मैंने यहाँ पे, ठीक है। अब क्या करा, टी की जो वैल्यू हमने लेट करी थी, पुट करा था, वो यहाँ पे पुट कर देंगे, ठीक है। तो टी का था कॉस एक्स, तो अगर मान लो टी का हो गया कॉस एक्स, ठीक है, तो टी क्यूब का क्या होगा, कॉस क्यूब एक्स होगा, सिंपल, ठीक है। वही कर दिया यहाँ पे, कर दिया यहाँ पे। अब क्या किया, ब्रैकेट खोल दिया, तो जो पॉजिटिव में नेगेटिव हो जाएगा, जो नेगेटिव में पॉजिटिव हो गया, that that is the final answer, ठीक है। चलिए अब हम लोग सेकेंड क्वेश्चन देखते हैं। सेकेंड में क्या होगा कि थोड़ा सा मैंने चेंज कर दिया पावर को, पावर को चेंज कर दिया थोड़ा सा, ठीक है, क्योंकि हर एक फॉर्मेट अगर मैंने तीन वर्किंग रूल लिखा है तो तीनों पे अगर क्वेश्चन नहीं कराऊंगा तो आपको समझ में नहीं आएगा, है ना, ये मेंटलिटी होती है बच्चों का, ठीक है। तो अब ध्यान से देखना, यहाँ पे साइन एक्स का ऑड था और कॉस एक्स इवन था, यहाँ पे देखो साइन एक्स इवन है, कॉस एक्स ऑड है, ठीक है। तो हम चेक करेंगे ऑड वाला, ठीक है। तो हमारा कॉस एक्स यहाँ पे ऑड है, तो कॉस एक्स ऑड है तो क्या पुट करना है, साइन एक्स को टी पुट करना है, ठीक है। साइन एक्स का डिफ्रेंसिएशन करूंगा, कॉस एक्स हो जाएगा, टी का क्या होगा, d t by d x हो जाएगा, ठीक है। हमको डी एक्स चाहिए, डी एक्स को सब्जेक्ट बनाया, बाकी को उधर लेके चले गए, कोई इशू नहीं है। अब हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे कि मैंने वही बोला स्टेप बाय स्टेप आप लोग के लिए बनाया, नहीं तो मैं दो से तीन स्टेप में सॉल्व कर सकता था इसको, ठीक है। तो क्या करेंगे देखिए यहाँ पे डी एक्स के जगह तो d t by cos x put कर दिया। अब ये कॉस एक्स क्या करेगा, एक इसका पावर कम कर देगा, तो हमारे पास cos sine square x cos raise four x d x d t हो गया, ठीक है। अब देखिए जिसको हम टी लेट करते हैं ना, मेरा पूरा टर्म उसी टर्म में दिखना चाहिए। अब देखिए साइन एक्स को टी माना तो ये तो साइन के टर्म में है, अब कॉस एक्स को मैं साइन के टर्म में बना, बना लूँगा, बना लिया, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करना है कि कॉस फोर एक्स है ना, तो इसको क्या लिख सकता हूँ मैं, कॉस स्क्वायर एक्स का होल स्क्वायर लिख सकता हूँ मैं, ठीक है। अभी तुमको बताया था कॉस स्क्वायर एक्स का फॉर्मूला, मतलब ऐसे बताया था ना, sine square x plus cos square x equals to one. मुझे क्या चाहिए, कॉस स्क्वायर एक्स का सब्जेक्ट बना लो, तो cos square x equals to क्या हो गया, one minus sine square x, है ना। तो क्या करेंगे, अंदर क्या पुट कर देंगे, one minus sine square x का होल स्क्वायर हो गया, क्लियर है। तो वही चीज मैंने यहाँ पे करा है, देखिए, ठीक है। अब देखिए ये सारी चीजें ना प्रैक्टिस पे ही आएगी, ठीक है। ये बच्चों लेवल पे कराया गया आप लोगों को, बट हो सकता है मैं इसको बार बार इसलिए बता दे रहा हूँ क्योंकि डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्टूडेंट आते हैं हमारे चैनल में, है ना। तो ये वीडियो ऐसा नहीं है कि सिर्फ एवरेज स्टूडेंट या अबव एवरेज के लिए है, ये वैसे बच्चों के लिए है जिनको इंटीग्रेशन काफ़ी दिक्कत होती है समझने में। तो स्टेप बाय स्टेप मैंने वर्क करा है, ठीक है, ताकि सारे बच्चों को समझ में आ जाए। कोई बच्चा एवरेज नहीं है, कोई बच्चा अबव एवरेज नहीं है, कोई बच्चा तेज नहीं, कोई बच्चा इंटेलिजेंट नहीं है। जब तक आप उसको कितना प्रैक्टिस करते हो, आप जितना प्रैक्टिस करोगे वो आपके उतने ही यूज टू हो जाएगा, आप उतना ही आप उसको इजी तरीके से कर पाओगे। मतलब प्रैक्टिस के ऊपर डिपेंड करता है टोटली, ठीक है। खास करके तो मैथमेटिक्स, मैं मैथमेटिक्स की बात कर रहा हूँ, अदर सब्जेक्ट की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं मैथमेटिक्स की बात कर रहा हूँ। चलिए चलते आगे, बातें बहुत हो गई। तो one minus sine square x, तो क्या करा, साइन एक्स को टी ले लिया, यहाँ टी पुट कर दिया, मतलब ले लिया था पहले, लिया नहीं, पहले ले लिया था, तो टी पुट कर दिया, यहाँ टी पुट कर दिया, ठीक है। अब क्या करेंगे, ए माइनस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला मैं तोड़ दूँगा मैं, तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला भी लिख देता हूँ आप लोग के लिए, A square plus B square minus two A B, ठीक है। उसी फॉर्मेट में इसको तोड़ दिया मैंने, ठीक है। तोड़ने के बाद अब टी स्क्वायर मल्टीप्लाई करा, ये टर्म आ गया, ठीक है। अब इसको इंटीग्रेट करूँगा तो टी स्क्वायर का क्या हो जाएगा, T cube by three, T six का क्या हो जाएगा, टी सेवन बाई सेवन, ये हो गया। अब टी की वैल्यू पुट कर दी, we got the final answer, ठीक है। अब चलो एक और बेसिक चीज बता भी देता हूँ बच्चों को, हो सकता है परेशानी हो रही होगी, कहाँ पे क्या परेशानी हो रही है, ये मल्टीप्लीकेशन में, ये मल्टीप्लीकेशन करने के बाद ये टर्म कैसे आ गया सर? अरे भाई टी स्क्वायर है, ठीक है, टी स्क्वायर अगर मैं वन से मल्टीप्लाई करूँ तो टी स्क्वायर ही होगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब टी स्क्वायर है into T raise power four से मल्टीप्लाई करूँगा तो जब बेस सेम होता है तो पावर ऐड हो जाता है, तो टी सिक्स होगा, ठीक है। अगर मान लीजिए टी स्क्वायर है, ठीक है, अब उसको मैं मल्टीप्लाई कर रहा हूँ किससे, टी स्क्वायर से ही, तो क्या हो जाएगा, फिर मैंने बोला बेस सेम है तो पावर ऐड हो जाता है, तो ये फोर हो गया। पावर मल्टीप्लाई का ही मत करना, बच्चे लोग कभी कर देते हैं फोर टू से एट लिख देंगे यहाँ पे तो गलत हो जाएगा। एक्चुअली होता क्या है, पावर ऐड होता है, ठीक है, तो ये सिक्स हो गया, गॉट it. चलिए ये भी बेसिक चीज बता दी मैंने आपके इस पे। चलिए आगे बढ़ता हूँ मैं। नेक्स्ट हमारा है थर्ड टाइप का क्वेश्चन है नेक्स्ट, और लास्ट में एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों के लिए लेके आया हूँ मैं, ठीक है। चलिए थोड़ा बड़ा कर देता हूँ स्क्रीन, आप लोगों को प्रॉब्लम ना हो समझने में, ठीक है। तो देखिए इस बार ये क्वेश्चन है, अब देखिए दोनों ही मेरा इसमें ऑड पॉजिटिव इंटीजर है, तो मैंने आपको बोला था आपके ऊपर चॉइस है, आप साइन एक्स को टी ले लो, कॉस एक्स को टी ले लो, आपके ऊपर है, ठीक है। तो मैंने क्या अगर आपको पहले ही बताया था मैं साइन एक्स को टी लेकर के चलूंगा, क्योंकि नेगेटिव मुझे पसंद नहीं है, ना नेगेटिव पीपल पसंद है ना नेगेटिव साइन पसंद है, ठीक है। अगर मैथमेटिक्स में तो आता ही आता है, बट नहीं पसंद है, चलो कोई इशू नहीं है। तो sine x equals to T, तो साइन एक्स का डिफ्रेंसिएशन क्या हो गया, कॉस एक्स, टी का क्या हो जाएगा D T by D X, D X मुझे लाना था, सब्जेक्ट बना लिया, D T by cos x कर दिया मैंने, ठीक है। चलिए इसको आगे करते हैं, फिर कैसे किया है ये देखिए। अब हमने क्या करा, वैल्यू वहां पुट कर दी, एक कॉस एक्स से एक इसका पावर कम हो जाएगा तो कॉस स्क्वायर टी नाइन लिख दिया। अब देखो मैं थोड़ा थोड़ा लेवल बढ़ा रहा हूँ, मैं थोड़ा सा कर रहा हूँ, अब यहाँ पे टी तुरंत ही मैंने पुट कर दिया, ठीक है। अब ये कॉस स्क्वायर एक्स का one minus sine square x होगा, ये टी रेश पर नाइन है, साइन तो मैंने टी ले रखा था, वन माइनस टी स्क्वायर, ये टी रेश पर नाइन हो गया। अब ये नाइन इससे मल्टीप्लाई होगा, फिर इससे भी मल्टीप्लाई होगा, ठीक है। फिर से वही बेस सेम होता है तो पावर ऐड होता है, तो देखिए अगर one into T raise पर नाइन हो रहा है तो टी रेश पर नाइन ही होगा, इसमें कोई चेंज नहीं होना है। लेकिन अगर मैं T square into T raise पर नाइन कर रहा हूँ तो पावर देखिए ऐड हो जाता है तो इलेवन हो जाएगा, ठीक है। इंटीग्रेशन करोगे, इंटीग्रेशन काफी इजी है, कर दिया, फिर टी का वैल्यू साइन एक्स पुट कर दूंगा यहाँ पे, फिर प्लस सी तो लिखना ही लिखना है आफ्टर इंटीग्रेशन, क्योंकि ये इंडेफिनिट इंटीग्रेशन है, सी का मतलब कांस्टेंट टर्म है, ठीक है। चलिए अब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एक मैंने दिया आप लोगों को, इतना जब तीनों जब वर्किंग रूल पे हम लोगों ने कर लिया तो एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर के आया हूँ, जो क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, ये, ये जो क्वेश्चन नंबर फोर्थ आपके स्क्रीन में दिख रहा है, ठीक है। ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कैसे किस तरीके का इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा ये हटके है, ठीक है। अब देखिए ध्यान से, यहाँ पे साइन एक्स दिख रहा है, कॉस एक्स दिख रहा है, ठीक है। अब तुरंत आप ये मत कर देना अच्छा सर यहाँ पे कॉस एक्स का पावर जो है वो ऑड है तो सर ये पुट कर देते हैं, कभी नहीं, क्योंकि ये जो थीटा है ये दोनों थीटा सेम नहीं है यहाँ पे, अभी नहीं कर सकते पुट।
फॉर्मेट में देखना ये जो थीटा है और ये थीटा है वो क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। क्लियर है? तो यहाँ पे सेम नहीं है। चलिए इसको पहले सेम बना लेते हैं, उसके बाद डिसाइड करेंगे कि इवन है ना ऑड है, ठीक है। तो चलिए लेट्स सी। तो साइन एक्स का फॉर्मूला हमको पता है, साइन एक्चुअली क्या है ना, साइन टू एक्स का फॉर्मूला हम लोग को पता है। साइन टू एक्स होता है two sine x cos x, two sine x cos x, ठीक है। लेकिन मुझे साइन एक्स चाहिए, तो अगर मैं थीटा को टू से डिवाइड करता हूं तो यहाँ भी थीटा पे ही डिवाइड होगा, ये याद रखिएगा, half angle cos x by two. एक सेकंड, इसको मैं थोड़ा नीचे कर लेता हूँ, थोड़ा साइड कर लूँ इसको, एक सेकंड, इसको यहीं रख देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बोल रहा था मैं, एक एक सेकंड, यहाँ पे बोल रहा था कॉस एक्स बाई टू, ठीक है। तो ये फॉर्मूला क्या बन गया, ये टू इसको कैंसिल आउट कर दिया, तो साइन एक्स का फॉर्मूला क्या बन गया, two sine x by two cos x by two, ये फॉर्मूला बन गया, ठीक है। साइन एक्स का फॉर्मूला बन गया। चलिए ये भी बनाना सिखा दिया आपको। अब सिंपली पुट कर देंगे साइन एक्स की जगह ये चीज। चलिए पुट कर देता हूं मैं इसको, साइन एक्स का लिख दिया two sine x by two cos x by two, ये तो एज इट इज रहेगा, ठीक है। अब ध्यान से देखना, मैंने क्या बोला था, बेस सेम होगा तो पावर ऐड हो जाएगा, ठीक है। तो कैसे ऐड हो जाएगा, चलिए लेट्स सी। तो ये देखिए cos x by two, cos ये कुछ नहीं है तो पावर वन है, तो cos raised to five x by two, जब बेस सेम है तो पावर क्या हो जाएगा, ऐड फाइव और वन सिक्स हो जाएगा, तो देखिए सिक्स लिख दिया, ये साइन एक्स बाई टू। अब देखिए ध्यान से, क्वेश्चन एकदम बिल्कुल बदल गया। पहले क्या आपको क्या लग रहा था, कॉस का पावर फाइव है मतलब ऑड है, तो आप कुछ और पुट कर देते हैं फिर फंस जाते। तो यहाँ पे अब क्या है, कॉस का पावर इवन हो गया, तो ऑड किसका पावर है, साइन का पावर। तो साइन का पावर अगर ऑड होगा तो कॉस एक्स बाई टू को हम टी लेट करेंगे, ठीक है। और आ, ऐसा नहीं है कि कॉस एक्स को या साइन एक्स को, जो उसका थीटा होता है उसी को पुट करते हैं। जैसे मेरा यहाँ थीटा जो x by two x by two था, तो इसलिए cos x by two equal to t put करेंगे। गॉट इट, ठीक है। रट्टाफिकेशन नहीं समझना, इसलिए ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में लेकर के आया कि दिमाग में बैठा रहेगा, अच्छा सर ने साइन एक्स ही लिया था, सर ने कॉस एक्स ही लिया था, सर ने स्टार्टिंग में ही देख लिया था कि ऑड है या इवन है, ठीक है। तो ऐसा नहीं है, इसलिए ये क्वेश्चन को लेकर के आया हूँ, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो आफ्टर दैट क्या करेंगे हम लोग, आ, एक सेकेंड रुक जाइए, हम्म, ये ब्लू क्यों गया? हम्म। चलिए, इसके बाद हम लोगों ने क्या करा, cos x by two को टी मान लिया, तो cos x का होता है minus sin x by two और x by two का फिर से डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो one by two, D T का d t by d x हो गया, ठीक है। डी एक्स को सब्जेक्ट बनाया, ये सारी टर्म इधर आ गया, डी एक्स की जगह पुट किया तो ये और ये टर्म कैंसिल आउट हो गया, टी रेज पर सिक्स बचा, t raise power six two d t, ठीक है, बाहर में पहले से टू है तो ये टू इससे मल्टीप्लाई हो गया, फोर बना दिया यहाँ पे, ठीक है, t raise power six d t हो गया। अब ये काफी आसान हो गया करना, integration t raise power six का तो सभी को आता है, टी रेज पर सिक्स क्या हो जाएगा, t raise power seven upon seven plus c, अब टी का वैल्यू पुट कर दो, that is the final answer, ठीक है। I hope मैंने आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप सारी चीजें बताई हैं, और ये मैंने सॉल्यूशन भी आप लोग के लिए इसलिए करा है क्योंकि वीडियो जो है वो कम टाइम का बने, क्योंकि लंबी वीडियो देखने के बाद बच्चे लोग पहले से ही ये बहुत लंबी वीडियो है फिर स्किप कर देते हैं। तो स्किप कर देने से क्या होता है कि जो अंदर का कॉन्सेप्ट है या कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कोई भी जने बता रहा है, चाहे मैं हूँ चाहे कोई और भी है, ठीक है, जो अंदर में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वगैरह होते हैं तो स्किप हो जाते हैं बच्चों से, ठीक है। तो इसलिए मैं पहले से ही सोल्यूशन बना लिया, ठीक है, और समझाने में ताकि आसानी हो और वीडियो कम टाइमिंग का बने और आपको कंटेंट भी अच्छा मिले, तो ये सोच था हमारा। अगर आपको लगे कि नहीं सर आप स्टेप बाय स्टेप लिख करके बताओ, तो वो भी कमेंट बॉक्स में आप मुझे कमेंट करो, ताकि अगर वो अगर आपको ज़्यादा बेटर वे में समझ में आता तो मैं वैसे वीडियो बना दूंगा, अगर ये अच्छा लग रहा है तो ऐसे ही कंटिन्यू करेंगे हम लोग, ठीक है। बट ये है कि टोटली आप लोग के ऊपर है, आप लोग आ, क्या सजेशन हमें देते हैं, ठीक है। I hope ये चीज़ें समझ में आई होंगी, और इसके इससे रिलेटेड और भी क्वेश्चंस प्रैक्टिस करना है तो बार बार मैं आपसे वीडियो के एंड में कहता हूँ कि आप व्हाट्सअप करना और मैं आपको सेंड कर दूंगा वो सारी चीज़ें, ठीक है। Till then bye bye.